नमस्कार दोस्तों आपका उद्वागत मशिन में अजम बात कने वाल है कि किस तरह साब वाटसेप में विदाउट टाइपिंग मेसेज सेंड कर सकते हो तो जी आए बिल्कुल पोसेबल है और आज की वीडियो में आपको सिखाऊंगा किस तरह साब विदाउट टाइपिंग क किसी भी परसंद को मेसेज सेंड कर सकता हो तो यह सब को जानने के लिए वीडियो देख तरह से तुझे के मैंन को बताए तरह से यह बिल्कुल पोसेबल हो और यह बिल्कुल गुगल आसेटन से मदथ से आप आसानी से WhatsApp में कीसी भी परसंड को मेसेज सेंड कर सकतो विद्धाउट टाइपिंग तो इसके लिए सबसे पहले आपके मोबेल में आपको गुगल आसिस्टन लॉंच करना है इस तरह से तो देखिए यहां पर मैंने लॉंच करते गुगल आसिस्टन तो देखिए सबस से बिले सेंड वाट्साप मेसेज तो देखिए जैसे हमने स्पीक किया कि वाट्साप मैसेज तो ओट्वेटिकली गुगल आश्यूटन आपको पूसेगा कि आप किस परसंड को मैसेज करना चाहते हो इसके बाद जो दूसरी बार आपको पुसेगा इसमें कहा कि आपको मेसेज इसके बाद जैसे आप किसी पी आपके जो WhatsApp नमर में आप आपने स्टेव करके रखे contact नमर इसका नाम आपको देना है इसके बाद आपको आपका मेसेज इसके बाद Google अब तो देखे मैसेज सकसफुली सेंड हो चुका है देखे वीवी को डिया को WhatsApp में मैसेज सेंड हो चुका है तो बस सिंपल जो में तो में इसके मदें से आजसाने साब अब आगे से WhatsApp में without typing किसी भी परसन को मैसेज सेंड कर सकते हो देखे यहां पर हम चक कर लेते है WhatsApp application में कि क्या यह सकसफुली मैसेज सेंड हुआ नहीं तो जैसे हमने WhatsApp ओपन किया इसके बाद आप देखे पहले वाला अकवन हमने अपन किया तो आपको यहां पर देखाए देगा कि हमने मैसेज सेंड कर दिया है यहां पर नहीं में कुछ प्रोब्लम हो लेकिन जो आपका मैसेज सकसफुली सेंड होता है तो यह सिंपल जो मैसेज प्रोसेस के मते से असानी से आगे से आप WhatsApp में विदा हुट टैपिंग मै आप कमेंट में बताएं और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेर कर दीजिए और हमस्का सब्सक्राइब करना मत बुलिए थाकि आपको ऐसे वीडियो मिलता रहे थैंक्क्यों पर शिलिए चुड़ियो